Hello friends, welcome back to my channel knitting lessons by Shivani, जिसकी आज की वीडियो में हम ये सिंगल कलर डिज़ाइन बनाना सीखेंगे। सिंगल कलर ये डिज़ाइन बहुत आसान है बनाने में, बहुत ही सुंदर लगता है और आप इसे किसी भी वुलन प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए इसे बनाते हैं। ये सिर्फ दो सिलाइयों का डिज़ाइन है, एक सिलाई हम राइट साइड से डालेंगे, दूसरी रॉन्ग साइड से। और यहाँ पर इसके लिए फंदे हमने लेने हैं तीन के मल्टीपल में, थ्री के मल्टीपल में हम फंदे लेंगे और प्लस टू कर लेंगे। तो यहाँ पर सिलाई में हमने थर्टी एट फंदे लिए हुए हैं, थ्री के मल्टीपल में thirty six plus two thirty eight. तो चलिए रो वन राइट साइड बनाना शुरू करते हैं। देखिए यहाँ पर जो हमारा एज स्टिच है इसको आप हम सीधा बुन रहे हैं, आप चाहें तो इसे बिना बुना भी छोड़ सकते हैं। ये एज स्टिच है, इसको हम डिज़ाइन में काउंट नहीं करेंगे। ये देखिए इसको हमने सीधा बुना। बॉर्डर के बाद की ये हमारी फर्स्ट रो है। यहाँ पर हमने कुछ डिज़ाइन बना के रखा है दिखाने के लिए, लेकिन जो आप बॉर्डर के बाद से फर्स्ट रो बनाएंगे वो यहीं से बनाएंगे, ऐसे ही बनाएंगे जैसे हम बना रहे हैं। देखिए फर्स्ट स्टिच जो एज स्टिच है इसको हमने सीधा बुना। इसके बाद देखिए हमें क्या करना है, ये हमारा फर्स्ट स्टिच, ये सेकंड, ये थर्ड। हम फर्स्ट और सेकंड से पहले थर्ड को बुनेंगे। देखिए कैसे, सिलाई से नहीं निकालेंगे, यहीं से बुनेंगे। इसको पहले लूज कर लेते हैं। देखिए तीसरे सिलाई फंदे के अंदर से हमने सिलाई को एंटर किया, अब हम इसको सीधा बुनेंगे। देखिए ये हमने तीसरा फंदा हमने फर्स्ट पहले बुनना है। ये हमने देखिए तीसरा फंदा बुन लिया। ये इस जो हमने फंदा बनाया है इसको हम लूज रखेंगे, इसको टाइट नहीं करना है। इसके बाद के पहले दो फंदे बुनेंगे एक एक करके। ये देखिए अब फर्स्ट फंदा बुनेंगे और फिर ये सेकंड फंदा। देखिए तीसरा फंदा हम पहले ही बुन चुके हैं, इसलिए इसको भी सिलाई पे से उतार देंगे। तो इस तरह से ये हमने तीन फंदे बुन लिए। अब फिर से यही करेंगे। देखिए ये हमारा फर्स्ट स्टिच है, ये सेकंड, ये थर्ड। थर्ड को हमने पहले बुनना है। देखिए थर्ड के अंदर से सिलाई को हमने एंटर किया, इसको हम बुन लेंगे। ये हम फंदा लूज रखेंगे ये वाला। इसके बाद के पहले दोनों फंदे एक एक करके बुनेंगे। देखिए तीसरा फंदा हम पहले ही बुन चुके हैं, इसको सिलाई पे से उतार देंगे। इसी तरह से हमें पूरी रो को बनाना है। ये देखिए थर्ड फंदे में से सिलाई को एंटर करेंगे, तीसरे फंदे में से।
देखिए तीसरा फंदा हमने पहले बुना, इसके बाद पहला फंदा बुनेंगे और फिर दूसरा फंदा बुनेंगे। तीसरा फंदा हम पहले से ही बुन चुके हैं, देखिए ये बुना हुआ दिखाई दे रहा है, इसको सलाई पे से उतार देंगे। देखिए तीसरे फंदे के अंदर से हमने सिलाई को एंटर किया, ये हमने फंदा बनाया, इस फंदे को हम लूज रखेंगे। इसके बाद के पहले दोनों फंदे हम सीधे बुनेंगे एक एक करके और ये इस फंदे को भी उतार देंगे। तो देखिए हमारा ये डिज़ाइन बनता चला जाएगा। चलिए इस तरह से पूरी सिलाई बनाकर तैयार करते हैं। देखिए डिज़ाइन की हमारी फर्स्ट रो कंप्लीट हो गई है। अब लास्ट फंदा है, इसको हम सिंपल सीधा बुन लेंगे। देखिए इस तरह से ये फर्स्ट रो हमारी कंप्लीट हो गई है। रॉन्ग साइड में आ जाते हैं सेकेंड रो के लिए। रॉन्ग साइड रो सेकंड हमने सारे फंदों को उल्टा बुनते हुए कंप्लीट करनी है। एक एक करके सभी फंदों को हम उल्टा बुनते जाएंगे। चलिए इस रो को उल्टा बुनते हुए कंप्लीट कर लेते हैं। देखिए सेकेंड रो हमारी कंप्लीट हो गई है और इस तरह से ये दोनों सिलाइयाँ हमारी बन गई हैं। अब इस डिज़ाइन को आगे बनाने के लिए इन्हीं दोनों सिलाइयों को हमें बार बार रिपीट करना है। I hope ये डिज़ाइन आपको पसंद आएगा, आप इसे ज़रूर ट्राई करेंगे। कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइए। Thank you.